Hi everyone and welcome to Apna College. तो यार हमारे पास बहुत सारे मेल्स, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जिसमें स्टूडेंट्स पूछते हैं कि हम coding तो कर रहे हैं, हम प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं, इंटर्नशिप की तैयारी कर रहे हैं, पर हमारे अंदर वो इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो रहा, वो पैशन डेवलप नहीं हो रहा जो आना चाहिए। तो क्या हम coding को छोड़ के बाकी कोर डोमेन्स की तरफ शिफ्ट हो जाएं या फिर जॉब करने के बाद हमारे अंदर वो पैशन आ रहा होगा? तो यार अगर आपके भी ऐसे ही कुछ सवाल हैं तो वो सब हम एड्रेस कर रहे होंगे इस वीडियो के थ्रू। इसमें यार सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमें खुद से एक सवाल पूछना है कि क्या हमारे गोल्स हैं, क्या हमारा टारगेट है। अगर हमारा टारगेट एक अच्छी प्लेसमेंट सिक्योर करना है, एक अच्छा पैकेज लेना है, तो उसके लिए क्या हमने चार पाँच महीने लगाकर coding कर ली है? वो चार पाँच महीने जिसमें हमने ऑन एन एवरेज दिन में तीन चार घंटे लगाए हैं coding के ऊपर, एंड तब हम कह रहे हैं कि हमारा इंटरेस्ट नहीं आ रहा, तो शायद ये डोमेन हमारे लिए नहीं बना है। उस केसेस में या तो हम डोमेन दूसरा शिफ्ट कर सकते हैं जिस डोमेन में हमें ज़्यादा अच्छा इंटरेस्ट हो, या फिर अगर ऐसा कोई ऑल्टरनेटिव डोमेन नहीं है हमारे पास तो करंटली अगर हमें पैकेज की एक प्लेसमेंट की ज़रूरत है तो हम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में ही तैयारी करते रहें, एक अच्छी प्लेसमेंट लें, दो तीन साल लगाकर कैपिटल इकट्ठा करें और फिर M B A, M S जैसे ऑप्शंस को एक्सप्लोर करें। रिसर्च की तरफ हम जा सकते हैं या फिर बाद में जाकर किसी और डोमेन में शिफ्ट हो सकते हैं या कोई साइड हसल शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर हमने अभी वो चार पाँच महीने की ज़रूरी मेहनत coding के अंदर नहीं लगाई है तो उसके लिए यार हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा कि इंटरेस्ट और पैशन का मतलब क्या है। इंटरेस्ट यार तब आता है जब हमें हमारे काम के लिए अप्रिसिएशन मिलता है, जब हमें तारीफ मिलती है। एक छोटा बच्चा होता है फोर्थ फिफ्थ क्लास में, जब उसके मैथ्स में बहुत अच्छे नंबर आते हैं और उसके पेरेंट्स कहते हैं कि हमारा बच्चा तो जी बहुत होशियार है, मैथ्स में टॉप कर रहा है अपने स्कूल में, तब उसके अंदर जो अप्रिसिएशन की फीलिंग आती है वही उसको इंस्पायर करती है कि वो अगले साल जाकर मैथ्स में सौ में से सौ जो है स्कोर कर सके। और वही अप्रिसिएशन हमें मिल रहा होगा, पर वो इनिशियल स्टेजेस में नहीं मिलता। शुरुआत में जब मैंने भी coding शुरू की थी तो बहुत सारे सवाल ऐसे आते थे जो कितना भी कोशिश कर लो नहीं होते थे। तो सिमिलर स्टेज सारे के सारे कोडर्स की होती है, चाहे आज वो आईसीपीसी फोड़ रहे हों, पर जब शुरुआत सब करते हैं तो ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते हैं जो सॉल्व नहीं होते हैं। उन केसेस में हमें थक के पीछे नहीं बैठना, हमें क्या करना है, सिमिलर टाइप के चार से पाँच सवाल सॉल्व करने हैं, उन सब के आंसर्स को, सॉल्यूशंस को एनालाइज करना है, कोड में सिमिलैरिटीज ढूंढनी है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें। हमें पैटर्न्स देखने की कोशिश करनी है चीज़ों में, तभी जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा हम बेटर कर पाएंगे। coding यार जीनियस का खेल नहीं है, coding प्रैक्टिस का खेल है। जिस तरीके से जेई में हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस एक्चुअल एग्जाम में कर पाते थे, वैसे ही coding के अंदर जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा एक्चुअल इंटरव्यू में क्वेश्चंस हम जो हैं सॉल्व कर पाएंगे।
और वो चीज़ हम कर लेंगे एक बार तो तब हमसे सवाल सॉल्व होंगे, तब हमारे प्रोजेक्ट्स बनेंगे, तभी हमारे क्लासमेट्स, हमारे फ्रेंड्स हमें अप्रिशिएट करेंगे, हमें आके बताएंगे, हमसे टिप्स मांगेंगे, एंड तब जाके हमारे अंदर इंटरेस्ट, पैशन वाली फीलिंग जो है वो डेवलप होनी शुरू होगी। अब यार हम इलेवेंथ ट्वेल्थ में तीन चार घंटे ट्रैवल करके स्कूल के बाद कोचिंग क्लासेस के लिए जाते थे, वहाँ छः छः घंटे की क्लासेस अटेंड करते थे, वीकेंड्स पे बारह बारह घंटे की क्लासेस अटेंड करते थे। तो कितना ही इंटरेस्ट, कितना ही पैशन होता था हमारे अंदर जेई की तरफ। हमें यार इंटरेस्ट पैशन नहीं देखना, हमें हमारा गोल देखना है। एंड गोल देखने के बाद भी जब हम जेई के बाद इंजीनियरिंग में आए तो चार साल इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जब हम लगा रहे हैं तो हमारे पास कुछ ही पॉपुलर ऑप्शंस होते हैं जिनको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। या तो हम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की फील्ड में चले जाएं, या हम कोर जॉब्स को एक्सप्लोर कर लें, या फिर डेटा साइंस, डेटा एनालिस्ट जैसी जॉब्स को एक्सप्लोर कर लें, या कुछ स्टूडेंट्स अपना कोई साइड हसल भी शुरू कर देते हैं। अब यार प्योर प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से बात करें तो कोर की जॉब्स, डेटा साइंस की जॉब्स, इन सबको आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की जॉब से कंपेयर करो तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के जो पैकेजेस होते हैं वो यूजुअली डबल होते हैं बाकी जॉब से, या उसी फिगर के अराउंड जो है वो रह रहे होते हैं। तो ऐसे केस में बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो टेक छोड़ देते हैं, पर अगर उनका इंटरेस्ट बाकी चीज़ों की तरफ ज़्यादा नहीं होता, जैसे कोई बच्चा मैकेनिकल से आ रहा है, सिविल से आ रहा है, तो उनको आसान लगता है कि अपनी ही जो ब्रांच है उसके अंदर वो प्लेसमेंट ले लें। पर उस केस में अगर उनका इंटरमीडिएट सा ही इंटरेस्ट होता है कोर के अंदर, जैसे मैकेनिकल के अंदर इंटरमीडिएट इंटरेस्ट है और फिर मैकेनिकल की आपने जॉब ले ली है, तो आप क्या करोगे, एक साल जॉब करने के बाद वो रियलाइजेशन आपको हिट करना शुरू करेगी कि हमने लगा तो दिया है एक साल इस चीज़ के अंदर, हम काम अभी भी दस से बारह घंटे का कर रहे हैं जो शायद एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर से ज़्यादा है, लेकिन हमारा पैकेज उनसे कम है। एंड उस केस में दो तीन साल लगाने के बाद, एक साल लगाने के बाद हम सोचते हैं कि अब अपना फील्ड जो है चेंज कर लें, अब हम coding शुरू कर लें। तो वही चीज़ जो हम बाद में जाके करेंगे वो हमें कॉलेज के अंदर ही कर लेनी है। अब यार मेरा मानना है कि सारे के सारे डोमेन्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ऐसा नहीं है कि कोर के जो डोमेन्स हैं वो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से कम अच्छे हैं, लेकिन हमारा जो प्लेसमेंट है हमें समझना पड़ेगा वो इंडस्ट्री की वजह से चलता है, और इंडस्ट्री बहुत डायनेमिक चीज़ है एंड इंडस्ट्री आजकल टेक डिमांड करती है। एजुकेशन का भी एडटेक बन गया है, फाइनेंस का भी फिनटेक बन गया है, एंड टेक में बहुत ज़्यादा जॉब्स जो हैं वो क्रिएट हो रहे हैं, और ये चीज़ टाइम के साथ बढ़ने ही वाली है, कम नहीं होगी। शायद सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में उतने जॉब्स ना बढ़े, लेकिन artificial intelligence, blockchain, A R V R ऐसी डोमेन्स में जॉब जो हैं बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं। अमेरिका में अमेजॉन ने ऐसे स्टोर्स निकाल लिए हैं जिनमें लोगों की ज़रूरत ही नहीं है। Self check in self checkout है, कोई काउंटर नहीं है, कोई इंसान नहीं है जो आपको आके हेल्प कर रहा होगा, आप खुद सामान रखिए, खुद सामान लेकर जाइए। तो वहाँ पर जो जॉब्स एलिमिनेट हुए हैं उतने ही जॉब्स क्रिएट हो गए हैं, किसके? वो टेक्नोलॉजी क्रिएट करने वालों के। तो जब टेक में उतने जॉब्स बढ़ रहे हैं, हमारा गोल अच्छी प्लेसमेंट लेना है, तो हम क्यों ना जाएं उस डोमेन के साथ जहां पर हमारे गोल्स अलाइन हो रहे हैं उस काम के साथ। तो अब यार आखिर में मैसेज यही है कि सबसे पहले तो हमें खुद से पूछना है कि हमारे गोल्स, हमारा टारगेट क्या है, एंड दूसरी चीज़ क्या हमने वो रिक्वायर्ड चार से पाँच महीने वाला एफर्ट जो है coding के अंदर डाल दिया है।
तो यार जितना ज़्यादा हम किसी चीज़ के अंदर इनपुट डालते हैं उतना ज़्यादा ही आउटपुट निकलता है, मतलब उतना ज़्यादा उस चीज़ की तरफ हमारा इंटरेस्ट और पैशन जो है वो डेवलप होना शुरू होता है। तो आई होप जिन लोगों के भी ये सब सवाल थे उन सब स्टूडेंट्स के जो सवाल हैं वो आंसर हुए होंगे, उनको कुछ हेल्पफुल मिला होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.